यह संसार दुनिया भर के रहस्यों, अजीबों गरीब घटनाओं से भरा पूरा है। कभी कभी तो किसी किस्से कहानी को सुनकर विश्वास ही नहीं होता कि ऐसा भी होता होगा क्या, पर हो तो रहा है। आज मैं Uma Prabhakaran Radio Hindusthan के मेरे दोस्तों से केरल के मलप्पुरम जिले में स्थित कोडिनी गांव में होने वाले जुड़वा बच्चों के बारे में कुछ बातें साझा करूंगी। हाँ तो मेरे दोस्तों, अगर मैं यह कहूं कि ऐसे भी एक जगह है जहां केवल जुड़वा बच्चे ही पैदा होते हैं, तो क्या आप मानेंगे? नहीं ना, शायद आपको विश्वास भी ना हो, पर यह बात हंड्रेड परसेंट सच है। कोडिनी गांव में होने वाले बच्चे अधिकतर, that is you can say 97% बच्चे जुड़वा होते हैं। अब पूरे विश्व का अगर आंकड़ा लेकर बैठेंगे तो यही पता चलेगा कि दस हजार बच्चों में कोई दस बच्चे जुड़वा पैदा हुए हैं, पर यहाँ तो हजार में कम से कम डेढ़ सौ बच्चे जुड़वा होंगे। भारत के केरल प्रांत में स्थित इस मुस्लिम जनसंख्या से भरे गांव की आबादी अगर दो हजार है तो यहाँ पाँच सौ पचास से भी अधिक जुड़वा बच्चे हैं। कई लोगों ने यहाँ तक कि वैज्ञानिक के दलों ने भी आकर पता लगाने की कोशिश की, पर कुछ खास जानकारी प्राप्त नहीं हुई। यही नहीं, वैज्ञानिकों ने यहाँ डेरा जमाकर खान पान से लेकर उठने बैठने की हर चीज की रिसर्च कर डाली, पर कुछ हाथ नहीं लगा। वैसे भी केरल को गॉड्स ओन कंट्री कहा जाता है, तो रहस्य तो होंगे ही। इस गांव के सबसे अधिक उम्र वाले हमीद और उनकी बहन जुड़वा थी। बस तब से यह कहानी या सिलसिला आरंभ हो गया, समझें। अक्टूबर 2016 में रिसर्च की एक जॉइंट टीम यहां पहुंची थी। इस टीम में हैदराबाद स्थित C S I R centre for cellular and molecular biology, Kerala university of fisheries and ocean studies और लंदन यूनिवर्सिटी के साथ जर्मनी के रिसर्चर भी आए थे। उन्हें भी यह रहस्य का पता नहीं चला। डीएनए टेस्ट करवाने करवाने के बाद कई लोगों ने बच्चों के लार और बालों के सैंपल भी लिए, पर अभी तक पर्दा नहीं उठा है। तो Radio Hindusthan के मेरे दोस्तों, जुड़वा चाहे एक तरह नजर आते हों या भातृत्व होता हो, हमेशा ही आकर्षण और जिज्ञासा का केंद्र बना रहता है। हालांकि कारण मायावी हो सकते हैं, दैवी हो सकते हैं और पता नहीं न जाने क्या क्या हो सकते हैं, पर खोज तो अब भी जारी है। तो अब अनुमति दें Uma Prabhakaran को इसी तरह नई नई खोज, नए नए रहस्यों, घटनाओं, कहानियों के साथ फिर मिलूंगी। तब तक करते रहें काम और सुनते रहें Radio Hindusthan. दोस्तों, जल ही जीवन है, यह न भूलें।